तो हेलो गाइस, कैसा आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं Project Evo. तो गाइस मैंने पहले एक सर्वर स्टार्ट किया था यार Project Evo में, और मैं यहाँ पे लगभग दो दिन खेला था। और दो दिन के बाद में मुझे यहाँ पे इस सर्वर में आने का टाइम नहीं मिला, आ, क्योंकि मैं उस टाइम पे लास्ट रूल्स खेलने में थोड़ा बिजी हो गया था, वहाँ पे भी सर्वर चल रहा था। तो जब मैं आज यहाँ पे आके देखा ना, तो मेरा सर्वर वर्वर बेस वेस सब कुछ गायब है गाइस। अब पता नहीं वो रेड हो गया या फिर वो खुद ही गिर गया या फिर वो सर्वर ख़त्म हो गया। इतनी कोई जानकारी अभी तक मुझे Project Evo में नहीं है कि इसमें सर्वर कितने दिन के होते हैं। तो अब मैंने एक बात सोची है गाइस कि इस बार मैं ये सर्वर खेलने जा रहा हूँ, ठीक है, और इसमें मैं ना थोड़ी आगे तक तैयारी करूँगा। थोड़ा सा इस गेम को यार समझना पड़ेगा गाइस, क्योंकि अभी तो मुझे बिल्कुल भी कुछ भी नहीं पता। बस इतना पता चला है कि मैं बेस बना सकता हूँ। तो आगे का अब सारा वो करेंगे सिस्टम, और उसके बाद में देखेंगे कि आगे क्या करना है। लेकिन अगर मुझे अपना बेस रखना है ना, तो मुझे रोज़ डेली ऑनलाइन आना पड़ेगा गाइस। अगर मैं नहीं आऊँगा ऑनलाइन, बीच में अपने बेस को बना के छोड़ दूंगा, तो या तो वो रेड हो जाएगा या फिर हो सकता है कि सर्वर ख़त्म हो जाएगा। अभी फ़िलहाल ये जो सर्वर है ये स्टैंडर्ड सर्वर नहीं है, ये कोई दूसरा सर्वर है। मतलब यार दो तरह के सर्वर देखे हैं मैंने Project Evo में, तो मैं दूसरे वाले सर्वर में आया हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि स्टैंडर्ड सर्वर में शायद चौबीस घंटे का रेड टाइम रहता होगा, तो उसमें शायद रेड हो सकती है बेस पर, लेकिन इसमें नहीं होगी, मुझे ऐसा लग रहा है। बाकी मुझे पता नहीं Project Evo का क्या सिस्टम है क्या नहीं, धीरे धीरे खेलेंगे तभी पता चलेगा। अब गाइस इस गेम की जानकारी करने के लिए मैंने मतलब वीडियो देखने की कोशिश की, तो किसी ने कुछ ऐसा वीडियो बनाया ही नहीं है अभी तक Project Evo का कि भाई इसमें रेड कैसे कर सकते हैं, रेसिपी कैसे निकाल सकते हैं, ऐसा कुछ मतलब डाला ही नहीं है यार आज तक किसी ने। तो मुझे एक ही बात समझ में आई कि जब मैं पहली बार लास्ट रूल सर्वाइवल खेलने आया था ना, तब भी कुछ ऐसा ही सिस्टम था। आप सभी को याद ही होगा, जितनी साल पहले मैं लास्ट रूल्स खेलने आया था उस टाइम पर भी बहुत कम लोग लास्ट रूल सर्वाइवल खेलते थे, और मैंने धीरे धीरे खेलते खेलते पूरा गेम सीखा था। लेकिन वही बात आज Project Evo की भी है। अब मैं अगर खेलने लग गया तो फिर उसके बाद मैं सारी पब्लिक को बता दूंगा कि भाई रेसिपी ऐसे निकलती है, बॉम्ब ऐसे बनाते हैं और बाकी घर को अपग्रेड ऐसे करते हैं। ये सारा सिस्टम मैं तो बता ही देता हूँ यार खेलते खेलते, लेकिन अभी मुझे भी सीखना पड़ेगा। तो गाइस चलो यार, वैसे आ, मैंने अपना घर तो बनाया, लेकिन यहाँ पे कुछ है ना टेढ़ी मेढ़ी जगह है, तो इसलिए यहाँ पे मेरा घर मुझे ऐसा लग रहा है कि सही से नहीं बन पाएगा। एक बार इसको इधर रख देते हैं यार, और यहाँ पे एक बार बेस लगा के देखता हूँ मैं। उधर की तोड़ ही दिया यार मैंने, वो क्या है कि मतलब यहाँ का ग्राउंड थोड़ा बेकार है। अब आगे की साइड में भी बेस नहीं लगेगी यार, ये गलत है यार। यहाँ पे मैं सही जगह पे बनाया ही नहीं ना, इसी वजह से ये सिस्टम हो रहा है। ये लो, वो एक तो वहाँ पे जाके लग गई है। एक चीज़ मैंने और समझी कि हम लोग जो बेस लगाते हैं ना, पहले मुझे ये भी पता नहीं था कि इनको तोड़ भी सकते हैं हम लोग लास्ट रूल सर्वाइवल के जैसे, लेकिन अब पता चल गया कि भाई तोड़ सकते हैं।
यहाँ पे भी बेस नहीं लग पाएगी यार। गाइस यहाँ से पूरा ये तोड़ना ही पड़ेगा मुझे ऐसा लग रहा है। चलो तो कोई और जगह बढ़िया सी देखते हैं, वहाँ पे जाके बेस बनाते हैं। अब गाइस देखो मैं अब एक थोड़ी सही जगह पे आ गया हूँ। यहाँ पे मुझे लग रहा है कि मेरा थोड़ा सही बड़ा बेस बन जाएगा, ठीक है। तो बना के देखते हैं। वैसे ज़्यादा बड़ा बेस तो यहाँ पे भी नहीं बन सकता, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ठीक ठाक बेस बन जाएगा। वहाँ पे तो बिल्कुल बन ही नहीं पा रहा था। आ, थोड़ा सा यहाँ पे बेस को ऊंचा लेना पड़ेगा। इसका नाम वैसे क्या है यार, कुछ अलग ना, फाउंडेशन नाम है गाइस इसका इस गेम में। चलो ठीक है। अब दोस्तों अगर आप लोग Project Evo खेलते हो तो मुझे यार दो चीज़ें पूछनी है आप सभी से। आप बता दो यार कि मतलब एक तो इस गेम में रेड कब होती है, ठीक है, ये मुझे पता नहीं है तो आप लोग बता देना। और बाकी एक चीज़ मुझे और पता करनी है कि यार अगर जैसे कि समझ लो मुझे बॉम्ब की या फिर गन की रेसिपी चाहिए तो वो कैसे मिलेगी। मतलब एक तो बढ़िया सी कोई गन हो जाए अपने पास में, और दूसरा मतलब मैं बॉम्ब बनाने लग जाऊँ ना तो फिर उसके बाद मुझे बेस दिखाई देता है तो मैं रेड वेड कर लूँगा गाइस। तो अगर कोई को पता हो तो बता देना यार, ठीक है। चलो यहाँ पे अभी हमारे बेस का स्ट्रक्चर तो तैयार हो चुका है, अब बस ऊपर की साइड में सीलिंग लगाना बाकी है। तो जल्दी से सीलिंग लगा देता हूँ यार। वैसे अभी तक ये गेम है ना पूरी तरह से बिल्ड नहीं हो पाया है, मतलब इसमें आप अगर इसको खेलोगे Project Evo को तो आपको काफ़ी ज़्यादा लेग देखने को मिलेगा, ठीक है। और साथ ही साथ कुछ इस तरह के बग्स रहते हैं, खेलने में भी थोड़ी दिक्कत आती है क्योंकि लेग काफ़ी ज़्यादा होता है ना गाइस। और कोई बड़ी जगह जैसे कि मतलब कोई लूटने की जगह रहती है वहाँ पे जाते हैं ना तो मेरा तो गेम ही क्रैश हो जाता है Project Evo में। ओके तो अपना गेम मतलब गेम क्या, अपना घर बन के तैयार हो चुका है। इस पर लॉक लगा देता हूँ यार। वैसे इस गेम में लॉक नहीं बनाना पड़ता क्या, डायरेक्ट ऐसे लॉक लग जाता है बिना आयरन बार के? शायद लग जाता है यार। चलो मैं अपनी एम्बर पे भी लॉक तो लगा ही देता हूँ यार, ठीक है। चलो मैंने दोनों जगह लॉक लगा दिया, डोर पे भी और एम्बर पे भी। ये अभी पूरी तरह से खाली है। अब अपना घर बन चुका है। तो ये ट्यूटोरियल में मतलब गाइडलाइन में ये बता रहा है कि हमें अपना एक बेड बनाना चाहिए, तो मैं एक बेड बनने को लगा दिया हूँ। तो सबसे पहले मैं अपना एक बेड लगा देता हूँ। ये बन के तैयार हो चुका है। नहीं यार ऐसे शॉर्टकट से तो नहीं लग पाएगा बेड, मुझे अपने उसमें ही जाना पड़ेगा, मतलब बैग को ओपन करना पड़ेगा। यहाँ पे एक काम करता हूँ, जो अपनी एम्बर है ना इसके आगे मैं डोर लगा देता हूँ वाल लगा के, ठीक है, क्योंकि यार इसकी थोड़ी सी मतलब प्रोटेक्शन और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। अब लगा देता हूँ यहाँ पे बेड, ठीक है। थोड़ी सी मतलब सीधा लगाना पड़ेगा, तो मैंने लगा दिया है। अब भैया हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करना पड़ेगा स्टोन कट। उसके बाद में बाकी चीज़ें ये बताएगा कि हमें आगे क्या करना है। देखो अपना बेस कुछ लकड़ी का इस तरह का दिखाई दे रहा है, स्टोन यहाँ पर ही आ चुका है गाइस। चलो यहीं की यहीं पे कट कर लेता हूँ मैं स्टोन।
वैसे एक बात बताऊं, जब मैं फर्स्ट टाइम पे ये Project Evo खेलने आया था ना, मुझे इतना पता नहीं चल रहा था कि कौन सी चीज़ क्या है, मतलब कि स्टोन कौन सा है, आयरन कौन सा है, लेकिन अब थोड़ा थोड़ा पता चलने लग गया है। जैसे कि इसको देखकर मैं समझ गया था कि भैया ये स्टोन है। वैसे मतलब गाइडलाइन में भी ये बता रहा है कि भाई ये स्टोन है, इसको कट करो, लेकिन देखने से भी अब पता चलने लग गया मुझे। ये बिल्कुल एक तरह से वाइट कलर का होता है गाइस, और जो मतलब वो होता है ना आयरन बार की माइनिंग जो हम लोग करते हैं, वो थोड़ा सा मतलब आयरन बार के जैसे ही कलर का होता है। चलो तो स्टोन और कट कर लेता हूँ। वैसे ये आयरन बार है, मुझे पक्का पता है। ये देखो ये आयरन है। अब इसका कलर थोड़ा सा अलग है ना, तो मतलब देखने से पता चलता है। चलो तो गाइस यहाँ पे आयरन भी कट कर लिए मैंने। और एक बात बताऊँ, अभी रात होने वाली है। रात होने के बाद में कुछ सीन बेकार ही हो जाता है यार। चलो घर के अंदर चलते हैं। अभी तो मैंने इसके ऊपर मतलब यहाँ पे सामने के साइड में सीढ़ी नहीं लगाई, लेकिन बाद में मैं चढ़ने के लिए सीढ़ी भी लगा दूंगा। अभी मैं कुछ आइटम बना रहा हूँ गाइस, यहाँ पे फैसिलिटीज़ में आते हैं। आ, ओके, एक फर्नेस बनाना पड़ेगा मुझे। ठीक है, इतना काम तो मैंने पिछली बार भी कर लिया था, तो ये तो मैं कर रहा हूँ आज भी, लेकिन आगे की बातें मुझे समझनी पड़ेगी गाइस। फर्नेस अपना बन के तैयार है, यहाँ पे लगा देते हैं फर्नेस। यार Project Evo में एक बात और देखी मैंने गाइस, मतलब ये लास्ट रूल्स के मुकाबले थोड़ा सा मुझे मतलब कुछ चीज़ों में सही लगा। जैसे कि इसमें क्या है कि हम फर्नेस ऑन करते हैं ना कुछ भी मतलब मेल्ट करने के लिए, तो इसमें वुड नहीं डालनी पड़ती, डायरेक्ट मेल्ट होता है, मतलब फर्नेस अपने आप चल जाता है। चलो डोर बंद कर देता हूँ। और पिछली बार जैसा वो मतलब ग्लिच या बग क्या हो रहा था, मतलब डोर बंद ही नहीं हो रहा था, वो इस बार तो नहीं हो रहा है कम से कम। चलो बढ़िया है, सुधार हुआ है थोड़ा सा गेम में। तो गाइस अब देखो गाइड में कुछ भी ये बता रहा हो गेम, लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि पहले स्टोन कट कर लेता हूँ और आयरन मिला तो वो भी कट कर लेंगे, ताकि मैं अपने बेस को अपग्रेड कर लूँ। नहीं तो क्या है, लकड़ी का बेस रहेगा तो कोई भी रेड कर सकता है। ऐसे इधर की साइड में काफ़ी मतलब घने जंगल है यार। आगे की साइड में चलते हैं थोड़ा सा। छोटे मैप में देखने के बाद में ये पता तो नहीं चलता कि यार कौन सी चीज़ आयरन है, कौन सी चीज़ स्टोन है। शायद मुझे लग रहा है कि ये वाइट कलर का जो मार्क आ रहा है ये स्टोन होगा, मेरा अंदाज कहता है। यहाँ पे किसी ने स्लीपिंग बैग लगा रखा है और वो स्लीपिंग बैग बिल्कुल फुल हेल्थ का है यार। चलो तो गाइस थोड़ा सा आगे चलते हैं। अब थोड़ी सी वुड भी ले ही लेते हैं यार, अपनी एम्बर में डाल देंगे और क्या है यार। गाइस एक बात मैं और सोच रहा हूँ कि इसमें भी मतलब Project Evo में भी लास्ट रूल सर्वाइवल के जैसे कार्ड वार्ड होते होंगे, जैसे ग्रीन ब्लू पर्पल रहता है उसमें, तो इसमें रहते हैं या नहीं मुझे तो अभी तक पता नहीं है, लेकिन अंदाज़ा कह रहा है मेरा कि रहते तो होंगे। लेकिन अभी तक यार देखो ना किसी ने जानकारी दी ना कुछ, तो इसीलिए पता नहीं चल रहा कुछ भी। यहाँ पे मतलब इस सर्वर में थोड़े बहुत बंदे तो है। अभी एक बंदे का मतलब नाम आया है किल फीड में। चलो यार आगे की साइड में चलते हैं। इधर की साइड का एरिया बिल्कुल ऐसा आ गया, मतलब वो क्या कहते हैं रेगिस्तान वाला।
चलो आगे की साइड में मुझे कॉटन भी दिखाई दे रही, कॉटन भी ले लेते हैं, वो क्या है कि बैंडेज बनाने के काम आएगी। और गाइस इस बार मैं ना हर चीज़ बनाऊंगा, क्योंकि पिछली बार मैंने मतलब आधी अधूरी तैयारी की थी और फिर उसके बाद मैं दोबारा सर्वर में आया ही नहीं था, लेकिन इस बार मैं थोड़ी आगे तक तैयारी करूँगा और थोड़ा समझने की कोशिश करूँगा यार। वैसे लैग तो काफ़ी ज़्यादा होता है ये गेम मेरे, लेकिन फिर भी ट्राई करेंगे आगे तक खेलने की। आगे फिर से स्टोन आ गया, स्टोन ही है ना ये? हाँ गाइस ये स्टोन है। चलो मैं स्टोन और कट कर लेता हूँ। अब देखो माइनिंग तो मैंने बहुत कर ली है, अब चलते हैं वापस अपने बेस पर, ठीक है। थोड़ी सी और माइनिंग कर लेते हैं फिर चलते हैं। ओके तो गाइस अभी फ़िलहाल मैं आ चुका हूँ अपने बेस में, और यहाँ पे बेस में आने के बाद में मैंने फर्नेस को चेक किया तो यहाँ पे आयरन बार तैयार हो चुका है गाइस। अब गेम क्या बता रहा है भाई मुझे क्या बनाना है फैसिलिटीज़ में आके, यहाँ पे लेवल वन वर्क बेंच। ओके तो ये मैं बनाने के लिए लगा दिया हूँ गाइस। वर्क बेंच से वैसे अभी तक पता नहीं है, लेकिन लगानी तो पड़ेगी। चलो देखते हैं इसको लगाने के बाद में कुछ समझ में आएगा आगे। ठीक है तो इसका नाम है level one work bench. Okay और यहाँ पे अब ये बता रहा है हमें कि ये आइटम बनाना पड़ेगा, सेडल बनानी पड़ेगी, ताकि हम लोग अगर हॉर्स को टेम करें तो मतलब उस पर बैठ के चलने के लिए सेडल चाहिए हमें। तो ये मैं बना लूँगा, लेकिन अभी तक मैं फ़िलहाल नहीं बना रहा हूँ। तो चलो यार गाइस अब वक्त है हमारे बेस को स्टोन्स अपग्रेड करने का। तो जल्दी से मैं हर एक वाल अपग्रेड कर देता हूँ और यहाँ से डोर भी अपग्रेड कर देता हूँ। यार डोर खुल गया, इसको बंद करने दो। लेकिन मैंने डोर को अपग्रेड तो किया, लेकिन ये बीच वाला तो वैसे कि वैसे ही रह गया, लकड़ी का सा दिखाई दे रहा है। चलो ये ऐसे ही रहेगा शायद। ओके तो यहाँ पे मैंने फाउंडेशन को भी अपग्रेड कर दिया है गलती से, कोई बात नहीं। सीलिंग भी अपग्रेड करनी पड़ेगी, नहीं तो कोई ऊपर से पता नहीं रेड कर दे तो गाइस। चलो तो यार इतना तो स्टोन में ले ही आया कि मतलब पूरा बेस अपना अपग्रेड हो ही जाएगा यार। अभी तक इतना ही काफ़ी है, फिर बाकी बाद में कर लेंगे अपग्रेड। अब डोर ओपन नहीं हो रहा, चलो हो गया। अभी तक तो है मेरे पास में स्टोन यार, मैं यही देख रहा था कि यार एम्बर में स्टोन है या नहीं। ऊपर की सीलिंग भी कर देते हैं। चलो तो भैया बाहर निकलो। ओके गाइस थोड़ा मतलब इंटरनेट कनेक्शन स्लो चल रहा है, इसी वजह से ऐसा हो रहा है कि मतलब मैं डोर ओपन कर रहा हूँ ना तो ओपन नहीं हो रहा, और अपग्रेड भी थोड़ा टाइम से हो रहा है बेस। ठीक है तो अभी पूरा अपग्रेड हो चुका है यार, कहीं पर रहा थोड़ी। एक बार मैं देख लेता हूँ यार इधर की साइड में आके।
हाँ यार पूरा अपग्रेड कर दिया मैंने। और जो स्टोन मेरे पास में बचा है ये मैं एम्बर में डाल देता हूँ पूरा का पूरा, ठीक है। अब मेरा बैग पूरी तरह से खाली भी हो चुका है। तो यहाँ तक की जो भी तैयारी हुई वो बिल्कुल पूरी तरह से परफेक्ट हुई है गाइस। और ये देख लो कि अपना फर्नेस चल रहा है और मतलब फर्नेस में अभी कुछ आइटम डाला है मैंने, वो मेल्ट हो रहा है। देखो एक तो मतलब फर्नेस में नीटर पाउडर और एक आयरन बार, ये दोनों मेल्ट हो रहे हैं, ठीक है। मतलब ये दोनों मिलेंगे मुझे। और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ गन पाउडर बनाने के लिए ये वाला पाउडर चाहिए जो कि अभी मतलब मेरे फर्नेस में तैयार हो रहा है। और चारकोल बनाने के लिए मुझे वुड को फर्नेस में डालना पड़ेगा, तो चारकोल बन जाएगा। तो ये सिस्टम तो यहाँ तक तो समझ में आया मेरे, लेकिन उससे आगे का सिस्टम क्या है कि मतलब अगर गन पाउडर तैयार हो जाएगा तो एमओ तो बन जाएगी, ठीक है, लेकिन बॉम्ब कैसे बनेंगे, हेडमेट कैसे बनेंगे, ये अभी तक मुझे समझना पड़ेगा। अगर मैं फैसिलिटीज़ में देख रहा हूँ गाइस तो नीचे की साइड में काफ़ी आइटम पे लॉक है, तो ये लॉक कैसे हटेगा यार, इसके लिए मुझे रेसिपी चाहिए होगी और रेसिपी कैसे मिलेगी अभी तक यही मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो अब एक बार मैं अपने बेस के बाहर की साइड में आया और मैंने कहा था ना कि यहाँ पे भी चढ़ने के लिए सीढ़ी लगा दूंगा, तो मैं लगा देता हूँ गाइस। लेकिन अभी मैं ये एक बात देख रहा हूँ कि मैंने इस जगह पे बेस बनाया है अपना, तो ये बेस ज़्यादा बड़ा नहीं हो पाएगा यार गाइस, देख लो आप लोग, क्योंकि आगे का जो एरिया है ना वो कुछ ज़्यादा ही ऊंचा है और पीछे का कुछ ज़्यादा ही नीचा है, तो इसीलिए दिक्कत तो आएगी यार बेस को बड़ा करने में। चलो अभी फ़िलहाल छोटे बेस से ही काम चलाएंगे, वैसे तो ये भी इतना तो छोटा नहीं है यार, ठीक ठाक है। तो गाइस इतनी तैयारी हो चुकी है, लेकिन अब मैं सोच रहा हूँ कि यार मुझे एक वुडन क्लब भी बना लेना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इसकी भी ज़रूरत पड़ेगी। और एक ये बो बना लेते हैं, इसकी भी ज़रूरत पड़ेगी। अभी तक मैंने इसको बनाया नहीं था, लेकिन इस बार मैं पक्का बना रहा हूँ यार गाइस, ठीक है। और एरो बनाने के लिए मुझे चाहिए स्टोन और वुड, तो मेरे पास में कितना स्टोन है यार, एक बार देखना पड़ेगा एम्बर में। हाँ यार मेरे पास में 1150 स्टोन है, अगर मैं चाहूँ तो इसमें से भी निकाल सकता हूँ। ओके चलो गाइस एक काम करता हूँ कि आधा स्टोन निकाल लेता हूँ, आधा एम्बर में रहने देता हूँ। अब इससे मैं बना लेता हूँ एरो। और एरो और बो की ज़रूरत इसलिए पड़ रही है क्योंकि मैं पिछले सर्वर में जब खेला था तो एक जगह मैं गया था, वैसे उस जगह का नाम याद नहीं, लेकिन वहाँ पे काफ़ी सारे ज़ॉम्बी थे और ज़ॉम्बी मुझे किल कर दिए थे, ठीक है, और सारी लूट छूट गई थी वहीं पे मेरी, दोबारा मैं वो लूट जाके उठा भी नहीं पाया। तो इसीलिए मैं बो और एरो बना रहा हूँ ताकि मैं दूर से ज़ॉम्बी को किल कर पाऊँ। वैसे भी अपने पास में गन तो है नहीं, तो इसलिए इससे ही काम चलाना पड़ेगा। वैसे ही चलता कैसे है यार, पहली बार चलाऊँगा मैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक वुड स्टोरेज भी बनाया है, मतलब कि छोटा वाला बॉक्स बनाया है, उसको यहाँ पे लगा देता हूँ। इस पे भी लॉक रहता है गाइस, वाह बढ़िया बात है। मतलब लिखा तो आ रहा है यार चेंज लॉक।
ओके चलो एक मैंने स्टोरेज लगा दिया है, बाकी और भी लगा देंगे अगर अपने पास में लूट हो गई ज़्यादा तो। ठीक है, तो अब अपना बो और एरो लेके बाहर की साइड में चलते हैं। और किस पे ट्राई करें यार, चलो उधर की साइड में मुझे कुछ अभी पहले दिखाई दिया था जब मैं यहाँ पे आया था ना इस लोकेशन पर, तब मैं बेस बनाने के लिए जगह ढूंढ रहा था, तब इधर की साइड में कुछ गैस स्टेशन जैसी जगह थी, तो वही ढूंढते हैं एक बार, कोई ज़ॉम्बी मिल जाए तो उस पर ट्राई करेंगे। वैसे यार यहाँ पे कुछ ऐसी जगह का नाम तो नहीं आ रहा यार, नहीं तो मैप में लिखा हुआ तो रहना चाहिए ना। तो गाइस मुझे इतना तो याद था कि इस आसपास के एरिया में ही ये जगह थी, ठीक है, क्योंकि मैंने पहले देखी थी। तो अब मैं यहाँ पे आ चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे अभी पहले तो ज़ॉम्बी मैंने देखे थे, लेकिन इतनी सी देर में ज़ॉम्बी एक भी दिखाई नहीं दे रहा। यहाँ पे लूट मिलती होगी क्या गाइस? चल के तो देखना पड़ेगा, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे कोई ना कोई बंदा आया था यार, शायद लूट ले गया यार। ये देखो एक पोटली भी पड़ी हुई है इधर की साइड में यार, रेती तो होगी गाइस लूट, ये देखो ना। अच्छा तो ये है बेसिक, आ, क्या पता क्या है, लेकिन हाँ ये है कि इससे हमें बैंडेज मिल गई, ये भी कुछ ना कुछ होगा। और इधर की साइड में भी एक बॉक्स खुला हुआ है। हाँ यार गाइस यहाँ पे तो कोई बंदा आ गया यार, जब तक मेरे पास में पूरी तैयारी हो पाई उससे पहले बंदा लूट के ले गया सारी लूट। वैसे यहाँ पे मतलब नॉर्मली लूट मिलती होगी, कोई गन वन ऐसी चीज़ें तो मिलती नहीं होगी, क्योंकि ये एक तरह का ये मान लो कि जैसे लास्ट रूल्स में गैस स्टेशन होता है ना, वैसी जगह है ये। लेकिन इसको छोटे मैप में दिखा नहीं रखा है गेम वालों ने, दिखाना चाहिए, क्योंकि मतलब असल में ऐसी जगह भी रहती है यार, छोटे वाले मैप में नाम लिखा रहता है। अब इसको गैस स्टेशन बोलूँ या क्या बोलूँ ये मुझे पता नहीं है, क्योंकि इसका नाम ही नहीं आ रहा है। तो बस यार गाइस आज के लिए इतना ही। अगर आज के ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। इस वीडियो पे 300 लाइक का एम बोर्ड लगा रहा हूँ मैं, तो सभी भाई लोग लाइक ज़रूर कर देना। और जितने भी हमारे भाई लोग हैं जिन्होंने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाके फॉलो कर लीजिए। और अगर आपको हमारे साथ में खेलना है तो डिस्कॉर्ड ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।